बॉल्यूट सूपरस्टार शारुक खान एक बहुत बड़ा स्टेट्मेंट दिया है जहां पे उन्होंने कहा है कि उनकी आगे आने वाले जितनी भी मुवीज होंगे उस मुवीज के प्रमोशन के लिए मुवी के कोई भी चीज़ के लिए ना वो मिडिया इंटराक्शन करें है लेकिन शारुक खान सिर्फ लॉंचिंग के वक्त प्रेजेंट थे तभी मिडिया से सिर्फ ऐसे आपके सकते हो नॉर्मल है हेलो के थे बड़ किसी को कोई इंटर्व्यू नहीं गया था मुवी के लिए और आगे उनका यही प्लान है कि कोई भी मिडिया को लोगों का क्या मानना है आए नजदाते इस प्रेव रिपोर्ट पे इस प्रेव वीडियो पे जहां मैं आपको रूबर कराऊंगी कि आखिर का शारुक खान ऐसा क्यों कर रहे है तो हेलों वेर्कम टू फीफा फूस मैं हूँ आपके साथ आपकी दोस्वाली शोकी वोस्त उसवाल आपको बता दू कि शारुक खान में भी यह रिपोर्ट सामने आ रहा है कि शारुक खान इनके बैटे आरे आरे खान को ड्रक्स केस के टाइम पे मिलेया ने जिसवे से मेन उसको कवर किया जिस वेसे इनके आपर अलिगेशन लगाय थे कुछ पोर्टल ऐसे थे जो पैसे देके उन्हें चुबा सकते हैं। करप्शन को किस आंगल से टेंपरावी बंद करना हैं। किस अंगल से एक स्टार किट को निकाला जाएं के सब मामलों से यह को शारूख खान से सिखें। बहुत सारी अलगल तैप का अलगिश्ट लगाए गए तरशाइद लिएगी वज़ा है कि शारुक खान नारा से मिल्या से और नहीं चाहते हैं मिल्या से कोई बात्चित करना या फिर उदो भी सारी चाहते हैं कुछ रिपोस हैं कि वो अल्री बोंबर सारी बन चुकी है उन्हें मिल्या से बात चेक करें मिल्या के प्रोशिंस की जरूरत देजिरी मिल्या से बात के पार ने आकर्त कि पने से प लया है रिपोर्ट्स की माने तो यही बता जा रहा है कि शारुख खपा है मुया से क्योंकि जिसक्वे से इनकी बेटे की न्यूस को शापा गया है और इसको कवर किया था वह अंदाज से शारुख खान बिल्कुल भी खुश नहीं है लेकिन आगे कर शारुख खान ऐसा कुछ भी फफफ़ खुश